Yojana in Hindi YouTube channel पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि abha card kya hai और आप इस कार्ड को कैसे बनवा सकते हैं और इस कार्ड से क्या-क्या लाभ आपको मिलता है और इस कार्ड को बनवाने के लिए आपको किन-किन दस्तावेजों की आवश्यकता पड़ने वाली है। जी हाँ साथियों, सरकार की तरफ से एक नया कार्ड जारी किया गया है जिसे abha card नाम दिया गया है। और यह abha card kya hai, इसका आपको क्या फ़ायदा मिलता है और आप इसे कहाँ से बनवा सकते हैं और किन दस्तावेज़ों की मदद से आप इसे बनवा सकते हैं, संपूर्ण जानकारी हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। तो वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, लेकिन उससे पहले अगर आपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक करिएगा और चैनल पर नए आए हैं तो भाई सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और बताते हैं कि abha card है क्या। abha card को Ayushman Bharat health ID card कहा जाता है। यह एक चौदह अंकों का abha card नंबर से युक्त कार्ड है जो नेशनल हेल्थ अथॉरिटी द्वारा जारी किया जाता है। abha card आपको भारत में डिजिटल हेल्थ केयर सिस्टम में आपकी पहचान प्रदान करता है। इस कार्ड के माध्यम से मरीजों से संबंधित सभी जानकारी डिटेल रूप से प्राप्त की जा सकती है। यानी कि है वह आयुष्मान भारत का ही आईडी कार्ड है और इसे मरीज जो होते हैं उनसे संबंधित सभी डिटेल इसमें होती है। जब आप अपना abha card बनवाते हैं तो आपको एक चौदह अंक का कार्ड प्राप्त होता है। यह कार्ड भारत सरकार के द्वारा आयुष्मान भारत हेल्थ के अंतर्गत जारी किया जाता है, जिसमें मरीज के इलाज से संबंधित सभी अस्पतालों की जानकारी डिटेल रूप से सुरक्षित की जाती है। इस चौदह अंक कार्ड के माध्यम से मरीजों की संपूर्ण जानकारी प्राप्त की जा सकती है। अगर कोई मरीज एक अस्पताल से दूसरे अस्पताल में ट्रांसफ़र होता है और वह अपना इलाज जारी रखता है तो डॉक्टर इस कार्ड के माध्यम से पूर्व में किए गए ट्रीटमेंट यानी इलाज की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। इसके माध्यम से उन्हें आपका इलाज सरलता से करने में सहायता मिलती है। देखिए, का जो सबसे बड़ा फ़ायदा है, मान लीजिए का सबसे बड़ा फ़ायदा क्या है, मान लीजिए आपके पास abha card है, आपका abha card बना हुआ है और इस abha card में चौदह अंकों का आपको एक यूनिक कोड दिया जाता है, जिसके मदद से डॉक्टर यह देख सकते हैं कि अगर आप एक अस्पताल से दूसरे अस्पताल में जाते हैं तो abha card की मदद से डॉक्टर यह चेक कर सकते हैं कि पहले में यानी कि पहले अस्पताल में इस मरीज़ को क्या ट्रीटमेंट दिया गया है, क्या इलाज किया गया है, और इसके माध्यम से उन्हें आपका इलाज सरलता से करने में काफ़ी सहायता मिलती है। तो आधार कार्ड का सॉरी abha card का सबसे बड़ा फ़ायदा यही है। तो चलिए जानते हैं कि आप abha card kaise banva सकते हैं।
और इसमें क्या ज़रूरत पड़ेगी। सबसे पहले आपको आधार कार्ड की ज़रूरत इसमें पड़ने वाली है। आधार से लिंक मोबाइल नंबर की, ड्राइविंग लाइसेंस और आदि की आपको इसमें ज़रूरत पड़ेगी। और आप अपना आभा कार्ड अपने नज़दीकी सीएससी सेंटर में जा कर के बनवा सकते हैं, जो आपको एक चौदह अंकों का आभा कार्ड दिया जाएगा, जिसमें आपका फ़ोटो, आपका पूरी डिटेल उसमें होंगी। तो साथियों, आभा कार्ड के बारे में हमने आपको जानकारी दे दी है कि abha card kya hai और आप इस आभा कार्ड को कैसे और कहाँ से बनवा सकते हैं और इसमें क्या-क्या दस्तावेज़ों की ज़रूरत आपको पड़ने वाली है। तो यही थी जानकारी। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो एक लाइक शेयर comment ज़रूर करिएगा और चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा। मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।